हेलो एंड welcome back साथियों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे। आज का विषय मैं लेकर आया हूँ केमिस्ट्री कक्षा 11वीं question bank. Question bank का संपूर्ण सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के अंदर से कितने अंक के आने वाले हैं, तो यहाँ तीन ऑब्जेक्टिव आपके आने वाले हैं। ये तीनों ऑब्जेक्टिव वो टाइप प्रश्न मैं आपको कवर करवाने वाला हूँ और अगले वीडियो में मैं अध्याय 10 को भी आपके सामने कवर करवाने वाला हूँ। वीडियो यदि पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमने प्लेलिस्ट इसकी बना दी है कक्षा 11वीं रसायन विज्ञान। उस रसायन विज्ञान की प्लेलिस्ट में संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ सारे के सारे क्वेश्चन आप देख सकते हैं। अब मैं पहले वाले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्राइड इलेक्ट्रॉन परिशुद्ध हाइड्रोजन है? तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन आपका सही रहेगा, सी एच फोर जो मीथेन होता है वो इलेक्ट्रॉन परिशुद्ध आपका रहेगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आयन जल के नमूनों को कठोरता उत्पन्न करता है? तो आपका ए वाला ऑप्शन सही रहेगा, सी प्लस टू आयन सही रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक का उपयोग जल मृदुकरण के लिए होता है? तो इसका आपका सी वाला option N A six P six O eighteen सही रहेगा। आवर्त सारणी में निम्नलिखित में से कौन से वर्ग या वर्गों के तत्वों का हाइड्रोजन हाइड्राइड नहीं बनाते हैं? तो इसका वर्ग 7, 8 और 9 वर्ग नहीं बनाते हैं। निम्नलिखित द्वारा भारी जल प्राप्त किया जाता है। तो भारी जल कहाँ से प्राप्त होता है? तो एच टू ओ का सतत विद्युत अपघट्य करने पर। जल को यदि विद्युत अपघट्य किया जाता है तो वहाँ डी टू ओ प्राप्त हो जाता है, यानी कि भारी जल प्राप्त हो जाता है। अगला देखते हैं, पॉलीमेटाफास्फोट फास्फेट का जल उपयोग मृदुकरण के कारण रूप में होता है क्योंकि ये, ये होते हैं धनात्मक स्पीसीज के साथ घुलनशील जटिल बनाते हैं। सातवां देखते हैं, निम्नलिखित किस प्रक्रम के स्थायी कठोर जल बनाते हैं? तो सी ए एस ओ फोर मतलब कैल्शियम सल्फाइड द्वारा जल का संतृप्तता होना ही कठोर जल प्राप्त होता है। आठवां देखते हैं, अनुमापन द्वारा जल कठोरता के निर्धारण हेतु सामान्यतः कौन सा अभिकर्मक प्रयुक्त होता है? तो इसका बी वाला ऑप्शन सही रहेगा, ईडेटा सो डाई सोडियम लवण। अब अगला देखते हैं, अगला देखते हैं, अनुमापन द्वारा जल की कठोरता के निर्धारण हेतु सामान्यतः कौन सा अभिकर्मक प्रयुक्त होता है? इडेटा डाई ई डी टी ए, इडेटा भी बोलते हैं इसको, डाई सोडियम लवण। नौवा, क्लार्क विधि द्वारा जल के मृदुकरण में प्रयुक्त होता है। तो क्लार्क विधि द्वारा क्या होता है? कैल्शियम प्रयुक्त होता है। नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में प्रयुक्त होता है। तो नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में डी टू ओ यानी कि भारी जल प्रयुक्त होता है। पॉलेडियम द्वारा हाइड्रोजन के अधिशोषण को कहते हैं, उसको अधि अवधिधारण कहा जाता है। तो फिर अगला वाला पढ़ते हैं, हमें यहाँ पर कॉलम ए और कॉलम बी का मिलान करना है, तो यहाँ पर हम कॉलम ए को कॉलम बी से सुमेलित करेंगे। तो पहले हम सबसे पहले देखते हैं जल, जल का विद्युत अपघट्य। तो जल का विद्युत अपघट्य हमारा आपका ऑप्शन नंबर ई वाला सही रहेगा। जल का विद्युत अपघट्य हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ई वाला ऑप्शन आपका सही रहेगा। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का उपयोग, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ये अपचायक के रूप में डी वाला ऑप्शन इसका सही रहेगा। हाइड्रोजन क्लोराइड एक है, तो इसका ऑप्शन हमारा हाइड्रोजन क्लोराइड का बी वाला ऑप्शन आपका सही रहेगा, मतलब ध्रुवीय अणु हाइड्रोजन क्लोराइड एक है। भारी जल का उपयोग किया जाता है, तो हमने अभी ऑब्जेक्टिव में भी पढ़ा इसको, तो इसका आपका ए वाला ऑप्शन परमाणु रिएक्टर में भारी जल का उपयोग किया जाता है। अगला देखते हैं परमाणविक हाइड्रोजन, तो परमाणविक हाइड्रोजन का आपका रहेगा सी वाला, धात्विक सतह पर संयोजी होकर ताप उत्पन्न करती है। तो इस वीडियो में केवल आपके ऑब्जेक्टिवली प्रश्न थे जो मैंने आपको कवर करवा दिए हैं। हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसी प्रकार हम क्लास इलेवेंथ की तैयारी आपको करवाएंगे और हम चैप्टर वाइज कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके एग्जाम तक डालने वाले हैं। आप हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े रहें और इस चैनल पर लाभ लें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पुराने वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। जय हिंद साथियों, अगले वीडियो में जल्द मिलते हैं हम आपको। Tata, bye bye.